नमस्कार, आज 26 मार्च 2024 है और हम चर्चा करते हैं हमारे Northeastern रीजन में वेदर फोरकास्ट कैसा रहेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं डे वन की। तो डे वन में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय के अधिकांश स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। वहीं नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। डे टू की बात करें तो डे टू में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। वहीं असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। डे थ्री और डे फोर की बात करें तो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। इसी तरह से डे फाइव में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय के अनेक स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। वहीं नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के कुछ स्थानों में हल्की से मध्यम स्तर की वर्षा होने की प्रबल संभावना है। वेदर वार्निंग की बात करें तो डे वन में हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग हो सकती है, गस्टी विंड्स भी हो सकती है और विंड स्पीड जो है वो तकरीबन 3 से 40 किलोमीटर पर आवर की गति से भी पहुंचने की प्रबल संभावना है। वहीं बात करें अरुणाचल प्रदेश की तो अरुणाचल प्रदेश के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग होने की प्रबल संभावना है। साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश, असम और मेघालय के एक या दो स्थानों में हैवी रेनफॉल होने की प्रबल संभावना है। और साथ ही साथ हम लोग ये भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं डे टू में कि असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा और साथ ही साथ अरुणाचल प्रदेश के एक या दो स्थानों में थंडरस्टॉर्म और लाइटनिंग होने की प्रबल संभावना है।